नवस्कार, सुप्रभाद, स्वागत आप सभी का एक बार पुना आपके पसंदिदा कारिक्रम सबरंग में पित्रों हम सुनते आए हैं काल करैसो आज कर, आज करैसो अब अर्थाद जो करना है वो अभी कर लो, कल कभी नहीं आता है इसलिए मन में जो भी खयाल है, अच्छी खयाल है उनको दतकाल कर लेना चाहिए क्योंकि जब हम कल पहुचते हैं तो सोचते हैं अरे इस कारे को तो कल कर लिया होता तो कितना अच्छा होता तो हम जो अच्छा कारे करने का संकल्प ले रहे हैं उसे अभी ही करें अभी नहीं तो कभी नहीं ये कहा जाता है तो आएए इसी सुन्दर और श्रेस्ट द्रण संकल्प के साथ आपको लिये चलता हूँ आज के सुवाक्य की ओर तैयार नहोने की भावना या अपर्याक्तता की भावना हो सकती है जो हमें अभी शुरू करने से रोकती है लेकिन जब परमात्मा को ही हमारी काबिलियत पर भरोसा है तो फिर हमें जीत हासिल करने से कौन रोक रहा है परमात्मा कहते हैं किसी भी लक्षे को हासिल करने के लिए आपके अंदर हर गुण मौजूद है लेकिन इंतजार नहीं करो आप जहां हो वहाँ जो आपके पास है उसको लेकर आप जो कर सकते हैं वहें करो अभी नहीं तो कभी नहीं कहते हैं यदि हृदय में इश्वर को बसा लो तो कभी भी हृदय घात नहीं होगा यदि मन में दिल में इश्वर बसी हुए हैं तो वहां कमियां कमजोरियां नहीं होंगी बुराईयां नहीं होंगी और यदि बुराईयां नहीं होंगी तो मन में व्यर्थ के चिंता के भाव पैदा नहीं होंगे stress नहीं होगा क्योंकि यही तो कारण है हमारे हरिदय की गती को रोकने के तो आपका हरिदय कैसे संपूर्ण स्वस्त रहे इसी की सुन्दर टिप्स लेकर आज हमारे बीच आ रहे हैं डॉक्टर गुपता जी आपकी सेहत आपके हाथ में आये संते हैं ओम शांती गुड़ मॉर्निंग फ्रेंट्स हार्ट दिल दिल है कि मानता ही नहीं अपने सुना होगा यह दिल क्या चीज है दिल हमारे शरीर का मुख्य अंग है जो एक मिनिट सतर बार धढ़कता है और थाथ एक सेकिंड से भी कम समय में एक बार सारी बॉड़ी में ताजा खून की सप्लाई कर देता है और गंदे खून को वापिस अकिल हार्ट में हार्ट से लंग्स में भेज देता है ऐसी वंडर्फुल मशीन है जो कभी रुकती नहीं दिन राज चलती रहती है अगर इसमें कुछ हो जाता है तो क्या होता है आज हार्ट डिजीज जिसको हम कॉर्णी हार्ट डिजीज जिसको एंजाइन और हार्ट अटेक के नाम से जाते हैं ये वर्ड का नंबर वन किलर है लगबख हर देश में 30% हार्ट लोगों के बित्तिव इसी कारण से होती है और ये जो है बिमारी इसके मुख्य कारण कुछ तो साइकलोजिकल रीजन्स है जो लोग जल्दी बाजी करते हैं उनको 3 गुनाधिक हार्ट अटेक्स होते हैं उनको चिंता अधिक करते हैं उनको 2 गुनाधिक हार्ट अटेक्स होते हैं जो लोग अधिक गुसा करते हैं, उनको 3-9 गुनादिक heart attacks होते हैं, जो उदास हो जाते हैं, उनको भी ज्यादा heart attacks होते हैं, और जो लोग अपने मन की बाते शेर नहीं करते हैं, अपनी tensions को शेर नहीं करते हैं, लोग कुतों से भी शेर करते हैं, तो भी heart attack कम हो जाते हैं, जो लोग share नहीं करते हैं, उनको तिन गुना अधिक heart attack होते हैं, अपने सुना होगा, एक कहावत को सुना होगा, अगर दिल खोल लिया होता है यारों से, तो ना खोलना पड़ता हो जारों से, दोस्तों, अपने दिल की बातें, अपने साथियों को, अपनी वाइफ को या हस्बेंड को या अपने बच्चों से जरूर शेर करें, तो आपको heart key memory नहीं होगी, साथ-साथ अपना blood pressure अधिक होता है, उनको तीन गुना अधिक heart attack होते हैं, डायबेटीस वालों को तीन गुना अधिक heart attack होते हैं, अगर आप धुमर पान करते हैं, दो गुना अधिक heart attack होते हैं, तो दोस्तों इनका सही इलाज करें, सही निवारन करें, सही भोजन खाएं, समय पर खाएं, सेर करें घंटा सुबा, संदाइस के बाद अपनीन करें, तो आपको इन विमारें से मुक्ती मिल सकती है, और मन को तीक करने के लिए meditation का प्योग करे आपका दिल हमेशा तंद्रुस्त रहे इने शुप कामनाओं के साथ, आई अब आपको लिए चलता हूँ मैं दिल वालों की नगरी दिल्ली में, भारत की राजधानी, एक ऐसा स्थान जिसने पूरे ही भारत वर्ष के इतिहास को देखा है, बड़े बड़े सम्राटों ने जहां शासन किया है, ऐसा स्थान जहां पे सभी अपने दिल को खोल कर बहुत ही खुशाली और आनंद का अनुभाव करते हैं, जहां बहुत सुन्दर सुन्दर एतिहासिक स्थल्वी हैं, तो जहां से संपूर भारत वर्ष को एक नई दिशा भी प्राप्त होती है, तो आए आपको लिए चलता हूँ, होपसुरत नगरी भारत की राजधाने, दिल्ली की और स्प्रीच्वल इंडिया में राजगाड, महात्मा गांदी का अंतिम विश्रामस्थल, विपन संस्कृतियों, भाषाओं और लोगों का एक सुन्दर बहुरूपक दर्शक, हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं दिल्ली की, जो हमारे देश के रासधानी है, दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी, कि दि प्राचीन भारतिया महाकाविय, महाभारत के अनुसार, प्राचीन शहर, इंदरप्रस्त, 5000 साल पहले वस्तापित किया गया था, पहले तोमर राजगंज, फिर चोहान, इसके बाद दिल्ली सल्तनन, बाबर द्वारा, मुगल सामराज्य का गठन, ब्रिटिश इस्ट इंडि पन में भारत में इश्वय सेवा की शुरुवात हुई थी, 1967 में ब्रह्मा बाबा स्वयन दिल्ली आये थे, दिल्ली में अनेक अध्यात्मी कार्यकरम आयूजित किये गए, जिसने सेवा कतिविधियों को आगे बढ़ाया, 1905 में ब्रह्मा बाबा के समान में समारक डाक सबसे उपर 2021 में दादी जानकी के समान में एक इसमारक टिकेट दिल्ली में जारी किया गया था, दादी ओल राउंडर से शुरू होकर दिल्ली में ईश्वय सेवा के बीच दादी रुकमनी, दादी कमलमनी और बी के जगदी चंद जैसी महान हस्तियों ने बोए, जिसे बी के चकरधारी, बी के ब्रीच मोहन और बी के आशा द्वारा आगे बढ़ाया जा रहा है, परमात्मा से ज्ञान के प्रसार में दिल्ली नसद्य विशेश भूमी का निभाई है मित्रों हमें प्रेणा देने वाले, हमें मार्ग दिखाने वाले, हमें अच्छी राह पर चलने की सीख देने वाले हमारे पूरवज रहे हैं इसलिए हम अपने पूर्वजों को याद करते हैं कि उन्होंने ये परंपरा शुरू की थी उन्होंने कुछ ये कारिय शुरू किये थे जो आज भी हम चलाते आ रहे हैं हमारे अपने-पूर्वज तो होते ही हैं परिवार के उन्हें सुन्दर प्रेड़ना प्रदान की है ऐसी एक आध्यात्मिक विभूती है प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी इश्वरी विश्विद्याले की वरिस्ट राजियोगी ने दादी रुकमने जी जिस दिल्ली के अभी हम बात कर रहे थे उस दिल्ली को आपने आध्यात्म स सीचा है वही आजीवन रहते हुए सुन्दर इश्वरिय सेवाएं की हैं आए उनके जीवन से सुन्दर प्रेड़ना लेते हैं सबकी अतिस्नेही यग्य की आधिरतन दिल्ली जोन की जोनल इंचार्ज अधर्णिय रुकमनी दादी जी थी आपने अपनी जीवन यात्रा का शत्त पुरा किया सभी को श्रीमत प्रमाण चलाना स्ववनती के लिए सही राय देना हर एक के दिल को समझ कर भावनों को जान कर उन्हें संतुष्ट करना ऐसी हम सब की मिठी रुकमनी दादी अलोकिक व्यक्तित्प की धनी थी आप दादी गुलजार जी के साथ पूरे दिल्ली जोन की बहुत अच्छी रीट से देखरेक करती रहें ये आश्यर ही नहीं अकलपनी सलगता है कि कैसे सो वर्ष तक इतनी अनुशासित रूप से एक विशाल संगठन में उदाहरण मूर्थ बनकर अनेकों के लिए प्रेड़ना इस्तम्र बन गई प्रेरित हुए हम दादी जी के जीवन से जिन्होंने हमें कितना कुछ सिखाया सच मुछ हमारे आने वाली पेड़ी भी हमें अपने पूर्वच के रूप में याद करेगी तो क्या याद करे याद किया जाता है नैतिकता को, मुल्यों को, उन बातों को जिन्होंने हमें बहुत कुछ दिया क्यो ना ऐसी आध्यात्मिक और नैतिक बातों से हम स्वयम को सजाएं और ये सुदर कारे कर रहे हैं ब्रह्मा कुमारियां क्योंकि ब्रह्मा कुमारीज में आने वाले भाई और बहने अपने जीवन को भी इन्ही सुन्दर फूलों से, नैतिक मुल्यों के फूलों से, आध्यात्मिक मुल्यों के फूलों से सुगंधित करते हैं, सुवासित करते हैं और इसके माध्यम से जन जन की सेवा करते हैं आईए देखें किस प्रकार की संदर सेवाएं ब्रह्मा कुमारी इसके माध्यम से हो रही है ज्वाला मुखी योग तथा अंतर मुखी तपस्या के साथ आईए करें स्वयम के संपून स्वरूप का अहवार अपने पूर्वजों के पद जिन्हों का अनुसरन करते हुए तीन दिन सभी करतव्यों और सेवाओं से मुक्त होकर उस एक की अव्य विचारी ज्वाला मुखी याद में आईए तपस्या के शक्तिशाली वाइब्रेशन्स पहलाएं दिन्चर्या की शक्तिशाली शुर्वात करें प्रातह तेन बजे से पांच बजे तक कॉमेंटरीज के साथ पावर्फुल योगा भ्यास छे बजे से साड़े छे बजे तक मूर्ली के पूर्व योग साड़े छे बजे से साड़े साथ बजे तक मूर्ली क्लास साढ़े साथ बजे से आठ बजे तर मुरली के पश्चात योग साढ़े दस बजे से ग्यारा बजे तर महरती आत्माओं की अनुवव्योक्त शक्तिशाली क्लास 11 बजे से 12 बजे तर अव्यक्त मुरली मन्थन द्वारा विशेश किसी एक ज्यान बिंदू पर योग अभ्याद साढ़े 3 बजे से साढ़े 4 बजे तर कॉमेंटरी द्वारा आत्मा की भिन स्टेजिस का शक्तिशाली अनुभव साढ़े 5 बजे से साढ़े 6 बजे तर चलते फिरते मनंचिंतन करते हुए योगानुभूती साढ़े 6 बजे से साढ़े 7 बजे तर संपून विश्व में शान्ती और शक्ति की लहरें खैलाना साढ़े आट बजे से साढ़े नौ बजे तर बाबा की गोद में दिन भर की दिंचर्या सुनाते हुए सुन्दर योगा भ्याज मित्रों नैतिकता का पत, सत्य का पत कठिन अवश्य होता है लेकिन इस मार्ग पर चलने वाले की जीत अवश्य होती है इस मार्ग पर चलने वाले का गायन अवश्य होता है उससे प्रेरित होकर लोग युगों युगों तक उससे याद करते है इसलिए भले ही हमें लगता है कि आज की युग में, आज के दौर में सत्य पत या नैतिक पत या ध्यात्मिक पत थोड़ा कठिन है लेकिन यदि इसे अपना कर देखें तो जीवन सुआसित होता चलता है शक्तिशाली हम बनते चलते हैं और औरों के लिए प्रेरग बनते चलते हैं और ये भी कहा जाता है कि सत्य के साथ हमीशा इश्वर होते हैं सत्य की नाव हिलती डूलती अवश्य है लेकिन डूबती कभे नहीं इस बात का पक्का वैदा स्वयम इश्वर करते हैं तो क्यों ना हम भी सत्य पत पर चलने का द्रण संकल्प करें अच्छी बातों को जीवन में लाने का द्रण संकल्प करें तभी जीवन श्रेस्ट बनता चलेगा और हम औरों के लिए प्रेरक और आदर्श भी बनते चलेगे आज के लिए इतना है देजी इसाज़त कल पुना आपसे इसी वक्त सबरंग में मुलाकात होगी नमस्कार ओम शैन्ते